पिछले कुछ समय में हमने देखा है कि अच्छे एक्टर्स और ठीक ठाक एक्टर्स की फिल्में भी चली है, लेकिन अब एक बहुत ही फाइन एक्टर की फिल्म आ रही है। ये अपनी एक्टिंग से लोगों को दीवाना बना देते हैं और जब भी फिल्म इंडस्ट्री वालों को चैलेंजिंग रोल्स पर फिल्में बनानी होती है तो वो इन्हीं को कास्ट करते हैं। मैं बात कर रही हूँ RAJKUMMAR RAO की, जिनकी फिल्म srikanth का Trailer कल रिलीज हुआ। Trailer जबरदस्त है, कहानी दमदार है, डायलॉग्स उससे भी भारी है। यानी कि जब ये सारी चीजें एक ही दिशा में होती है तब कह सकते हैं कि फिल्म सुपरहिट है। टी सीरीज ने इस फिल्म को प्रोड्यूस किया है और कह सकते हैं कि बहुत ही दमदार कहानी आप जल्द ही देखेंगे। srikanth में RAJKUMMAR RAO रोल कर रहे हैं srikanth bolla की, जो एक विजुअली इंपेयर्ड है लेकिन आज सबसे बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट है। विजुअली इंपेयर्ड होते हुए srikanth ने कैसे जिंदगी की हर्डल्स क्रॉस की, कैसे जिस कैटेगरी को लोग सड़कों पर भीख मांगने के लिए या बिना किसी काम के लिए छोड़ देते हैं, उस कैटेगरी से होने के बावजूद srikanth ने कैसे इतनी बड़ी पोजीशन पाई, इतने बड़े सपने साकार किए, ये कहानी तो वाकई में देखने लायक है। srikanth का Trailer देखकर ही पता चल गया कि srikanth फिल्म बहुत ही सुपरहिट होने वाली है। जहां पिछले कुछ समय में हमने देखा कि एक्शन फिल्में जिसमें 10-10, 15-15 मिनट के एक्शन सीक्वेंसेस चल रहे हैं, गोलियों की दड़दड़ाहट हो रही है, वैसी फिल्में भी चली है। तो srikanth तो एक बहुत ही खूबसूरत कहानी है, एक ऐसे इंसान की कहानी है जो हमारे बीच ही था। भगवान ने उसे एक स्पेशल चैलेंज के साथ भेजा, लेकिन उस स्पेशल चैलेंज को उसने अपनी स्पेशलिटी बनाई और किस तरह से उसने दुनिया में नाम कमाया, दुनिया के लिए एक मिसाल बना। रियल srikanth bolla की लाइफ की स्टोरी हमने 2 साल पहले Bollywood Thikana पर बनाई थी। अगर आप अभी वो कहानी जानना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप उस पर क्लिक करके कहानी देख सकते हैं। कल जब इस फिल्म का Trailer Launch हुआ तो RAJKUMMAR RAO नजर आए, उनके साथ srikanth bolla खुद भी नजर आए और RAJKUMMAR RAO को फिल्म में देखकर बिल्कुल नहीं लगता है कि वो देख सकते हैं, ऐसा ही लगता है कि वो खुद भी ब्लाइंड है। ये पहचान होती है एक शानदार एक्टर की। RAJKUMMAR RAO के अलावा इस फिल्म के अंदर ALAYA एफ है, ALAYA एफ की अच्छी खासी फैन फॉलोइंग है। JYOTIKA भी इस फिल्म का हिस्सा है। इसके अलावा शरद केलकर भी इस फिल्म में नजर आएंगे। फिल्म को डायरेक्ट किया है हिमांशु HIRANANDANI ने, जिन्होंने इससे पहले स्कैम 2003 सोनी पर जो web series थी उसे डायरेक्ट किया था। इसके अलावा उन्होंने सांड की आंख भी डायरेक्ट की और कई सारी बड़ी फिल्मों के राइटर रहे हैं, जिसमें मस्ती जैसी फिल्म भी शामिल है।